UPS unified pension scheme, जब से केंद्रीय मंत्री ashwini vaishnaw ने इसका ऐलान किया है उसके बाद से सभी केंद्रीय कर्मचारियों में खुशी की लहर है। बहुत सारे डाउट्स हैं, बहुत सारे सवाल हैं लोगों के मन में, उन्हें आज यहाँ पर क्लियर किया जाएगा। देखिए, OPS, NPS, UPS. OPS old pension scheme, NPS new pension scheme और यूपीएस Unified Pension Scheme. अब आपको हम समझाएंगे सबसे पहले ये कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट कर्मचारियों के लिए यूपीएस Unified Pension Scheme लाई गई है। राज्य सरकार चाहे तो वो भी इसे लागू कर सकती हैं। सबसे पहले तो ये आपको क्लियर कर दिया। अब इसके बाद आप समझिए कि यूपीएस यानी कि जो नई स्कीम आई है पेंशन की, Unified Pension Scheme, केंद्र में 23 लाख कर्मचारी हैं जिन्हें इसका फायदा मिलेगा और अगर राज्य सरकारें भी इसको लागू करती हैं तो तकरीबन 90 लाख कर्मचारी हो जाएंगे जिन्हें इसका फायदा मिलेगा। लेकिन अभी फिलहाल सिर्फ central government employees को ही इसका फायदा मिल रहा है, क्योंकि अभी तक राज्य सरकारों ने इसमें कुछ भी स्पष्ट नहीं किया है। अब आपको समझा दें कि यूपीएस तीन भागों में बांटा हुआ है। Unified pension scheme डिटेल है, बहुत ही आसान से शब्दों से आपको समझाने की कोशिश करेंगे, जिसमें है एश्योर्ड पेंशन, यानी कि मिनिमम 25 साल अगर आपने सेवा दी है, रिटायर होने पर आपको पेंशन 50% दी जाएगी। यानी कि 10 साल से लेकर आपने अगर 25 साल तक सेवा दी है तो आपको 50% पेंशन मिलेगी। दूसरा है एश्योर्ड फैमिली पेंशन। अगर कार्य के दौरान यानी कि आपके कार्यकाल के दौरान किसकी, किसी की डेथ हो जाती है तो आपके परिवार को 60% पेंशन मिलेगी, यानी कि सैलरी का 60% मिलेगा, यह स्पष्ट किया गया है। तीसरा है अश्योर्ड मिनिमम पेंशन। इसका मतलब है कि 10 साल से ज़्यादा और 25 साल तक अगर किसी कर्मचारी ने सेवा दी है और 50% पेंशन में अगर उसका 10,000 के नीचे पेंशन बनती है, यानी कि 10,000 से कम पेंशन बनती है, क्योंकि 50% पेंशन देने की बात कही गई है, तो उसे मिनिमम जो पेंशन की राशि होगी वो 10,000 दी जाएगी। ये तीन पॉइंट आपको क्लियर कर दिए हमने। अब आगे बढ़ेंगे।
इन्फ्लेशन इंडेक्शन, यानी कि जो तीन पॉइंट्स हमने आपको बताए, तीनों पॉइंट्स में जो पेंशन की राशि होगी वो तो अलग होगी और जो महंगाई भत्ता होगा वो अलग होगा। महंगाई भत्ता जिस तरीके से बढ़ता है या घटता है उस हिसाब से मिलेगा। दूसरा है और नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है लमसम अमाउंट, इसको भी क्लियर कर देते हैं। दरअसल जब आप कार्यकाल आपका चल रहा है, इसके हर छह महीने में आपकी सैलरी से वन टेंथ महीने का कटेगा और आखिरी में सुपर एनुएशन के तौर पर आपको ये मिलेगा। यानी कि आपको जो लमसम अमाउंट जो रिटायरमेंट के दौरान मिलता है, ये आपके प्रत्येक छः महीने के दौरान आपकी सैलरी से इसका वन टेंथ परसेंट कटेगा और ये सब मिला के आपको मिलेगा आपकी रिटायरमेंट के दौरान, ठीक है। और इसमें जितना भी ब्याज व्याज बनेगा वो सब मिलेगा। एक अप्रैल 2025 से ये लागू होने जा रहा है और कई लोगों के मन में ये सवाल है कि अगर ये एक अप्रैल 2025 से लागू होगा तो जो पहले से लोग रिटायर हुए हैं या जिनको पेंशन मिलनी चाहिए थी उनका क्या होगा। तो आपको बता दूं कि 2004 के बाद 2004 के बाद जितने भी कर्मचारी हैं उन सभी को यूपीएस का लाभ मिलेगा। बिल्कुल सही सुना आपने, सभी कर्मचारियों को यूपीएस का लाभ मिलेगा। जो 2004 के बाद रिटायर हुए हैं उन सभी को इसका लाभ मिलना है। और 2004 के बाद 2025 से पहले जितने भी सेंट्रल एम्प्लॉय होंगे, जो रिटायर होंगे, उन्हें इसका फायदा मिलेगा, एरियर अमाउंट मिलेगा और उसके साथ ही साथ आपको इसका ब्याज भी मिलेगा। एक और बात है, सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए अभी इसका अनाउंसमेंट हुआ है, राज्य सरकारों ने अभी कुछ भी साफ नहीं किया है। ये अभी जो यूपीएस की बात कही जा रही है सिर्फ सिर्फ और सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए ही है, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि जल्द ही राज्य सरकारें भी इसको लेकर कुछ अच्छे कदम उठाएंगी। यानी कि जितने भी कर्मचारी उनके बल्ले बल्ले हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट कर्मचारियों के लिए तो बहुत बड़ी खुशखबरी है और ये उम्मीद करती हूँ कि आपको कुछ पॉइंट्स में ये सब कुछ समझ में आ गया होगा, क्योंकि सभी लोगों के मन में जो सवाल थे उन सवालों को क्लियर करने की एक छोटी सी कोशिश यहाँ पे हुई है। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए नेटवर्क 18। नमस्कार।